Hello friends, let us discuss this question which came in JEE Main 2015. इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मैं सबसे पहला concept of sum of series use करूंगा। वो कॉन्सेप्ट ये है, देखिए, we have to find the sum of the series if the general term of the series is given. अब ये जनरल टर्म का क्या मतलब है मैं आपको थोड़ी देर में डिस्कस करूंगा। तो ये एक्सप्रेशन हमको गिवन है। सबसे पहला स्टेप क्या होगा, हम इस एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई कर लेंगे। इसका मतलब मैं इन दोनों टर्म्स को मल्टीप्लाई कर लूंगा। तो इसको अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्सप्रेशन आएगा r square minus r minus six. तो ये जो पार्ट है आर की टर्म्स में, इसको बोलते हैं हम general term of the series. इसको जनरल टर्म क्यों बोलते हैं मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो देखिए, अब यहाँ पे लिखा हुआ है ये जो एक्सप्रेशन है इसको बोलते हैं सिग्मा, और ये लिखा हुआ है आर इक्वल टू सिक्सटीन और ये लिखा हुआ है थर्टी। ये होता है लोअर लिमिट ऑफ आर, ये है अपर लिमिट। इसका मतलब क्या है, हम आर की वैल्यू सिक्सटीन से पुट करना स्टार्ट करेंगे। कौन से एक्सप्रेशन में, इस एक्सप्रेशन में, और कहाँ तक पुट करेंगे, up till thirty. But we can only put the integer values between sixteen and thirty. तो इसका मतलब पहले मैं आर की वैल्यू पुट करूंगा इस एक्सप्रेशन में equal to sixteen, I will get the expression sixteen square minus sixteen minus six. Next value मैं पुट करूंगा सेवनटीन। सिक्सटीन और सेवनटीन के बीच में हम कोई वैल्यू पुट नहीं करेंगे, only integers we will put, ठीक है। फिर हम एटीन पुट करेंगे और कहाँ तक हम पुट करेंगे, अप टिल थर्टी। तो ये जो लिमिट्स होती हैं लोअर लिमिट और अपर लिमिट, इसका मतलब ये होता है हम सारी वैल्यूज पुट करते हैं इस वाले एक्सप्रेशन में। तो इसीलिए इसको बोलते हैं जनरल टर्म, क्योंकि कोई भी टर्म हमको निकालनी है सिक्सटीन पुट करेंगे तो वो टर्म हमको मिल जाएगी, सिमिलरली सेवनटीन अप टिल थर्टी। अब ये जो लिखा हुआ है आगे इसको बोलते हैं हम सिग्मा। इसका बेसिकली मतलब होता है सम। सम हम किसका करते हैं, ये वैल्यूज जो पुट करते हैं सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन, ये टिल थर्टी तक जो भी वैल्यूज हम निकालेंगे टर्म्स, उन सब टर्म्स का करेंगे हम सम। तो इस एक्सप्रेशन का ये मतलब है। So I will, this expression is equal to this term plus this term plus this term up till r equal to thirty. तो हम इनको इस सब टर्म्स का सम निकालना है, ये हमारा क्वेश्चन है। तो हमको इस एक्सप्रेशन को हम इस तरह से भी लिख सकते हैं। अब देखिए मैं आपको बताता हूँ और हम इसको किस तरह से लिख सकते हैं। अगर मैं इन टर्म्स को क्लब कर लूँगा तो ये आएगा सिक्सटीन स्क्वायर से लेकर के थर्टी स्क्वायर का सम। फिर मैं इन टर्म्स को क्लब कर लेता हूँ तो ये आएगा माइनस कॉमन आ जाएगा, फिर आएगा sixteen, seventeen, eighteen up till thirty. फिर ये जो कांस्टेंट टर्म है इसको भी मैं क्लब कर लेता हूँ, तो इसको मैं इस तरह से लिख सकता हूँ। यहाँ पे मैंने लिखा है फिफ्टीन टर्म्स, सिक्स कितनी बार आ रहा है, फिफ्टीन टाइम्स। ऐसा मैंने इसलिए लिखा है, आप काउंट कर लीजिए, सिक्सटीन से लेकर थर्टी तो फोर्टीन टर्म्स हो जाएंगे और सिक्सटीन को भी इंक्लूड करेंगे, there are total fifteen terms. तो अब देखिए ये जो एक्सप्रेशन लिखा हुआ है इसको हम और किस तरह से लिख सकते हैं, इसको हम एक्सप्रेशन को इस तरह से लिख सकते हैं, आर इक्वल टू सिक्सटीन से लेकर के थर्टी आर स्क्वायर का सम, दैट इज सिग्मा। तो इसका मतलब क्या है, सिक्सटीन पुट करेंगे ये एक्सप्रेशन आएगा, सेवनटीन पुट करेंगे ये एक्सप्रेशन आएगा, अप टिल थर्टी ये एक्सप्रेशन आएगा। सिमिलर तरीके से ये एक्सप्रेशन को मैं लिख सकता हूँ माइनस साइन के साथ, आर इक्वल टू सिक्सटीन से थर्टी आर आर की जगह 16 पुट करेंगे, ये आएगा 17 अप टिल 30। और ये जो एक्सप्रेशन है इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, minus times of sigma r equal to 16 से 36। इसका मतलब क्या है, यहाँ पे आर की वैल्यू पुट करने की जरूरत नहीं है क्योंकि आर की वैल्यू पुट कर ही नहीं सकते। इसका मतलब क्या है, हमको सिर्फ ये 6 जो टर्म है ये 15 टाइम्स लिखनी है। ये एक्सप्रेशन आप इस भी तरह से लिख सकते हो, sigma r equal to 1 to 15। जो डिफरेंस होता है कांस्टेंट में सिर्फ वही मैटर करता है, तो उस तरह से भी हम ये एक्सप्रेशन लिख सकते हैं। लेकिन क्वेश्चन में 16 से 30 लिखा है तो मैंने यहाँ पे इस तरह से इसको लिखा है। तो इसका मतलब क्या है, ये इस तरह से अगर हमको एक्सप्रेशन दिया होता है तो हम उसको ऐसे सिंप्लीफाई करते हैं और इस एक्सप्रेशन को मैं तीन पार्ट्स में ब्रेक कर सकता हूँ। तो इस एक्सप्रेशन को मैं इस तरह से लिख सकता हूँ। तो ये ध्यान रखिए, कभी भी इस तरह से सिग्मा का एक्सप्रेशन लिखा है तो हम उसको सिंप्लीफाई करके उसको पार्ट्स में ब्रेक कर सकते हैं। तो अब हमारे ये तीन पार्ट्स हैं, हमको ये सम निकालना है, ये भी निकालना है, ये भी निकालना है। तो पहले मैं स्टार्ट करता हूँ इस पार्ट से। इसके लिए मैं एक इंपॉर्टेंट फार्मूला यूज करूंगा, वो फार्मूला ये है, देखिए sum of square of n natural numbers. उसका फार्मूला होता है एन नेचुरल नंबर्स मतलब 1 square 2 square up till n square. उसका फार्मूला ये होता है n multiplied by n plus one two n plus one by six. तो ये मैक्सिमम वैल्यू है जो भी लास्ट वैल्यू ऑफ एन है, ठीक है। अब इस एक्सप्रेशन को और हम कैसे लिख सकते हैं सिग्मा के टर्म्स में, इस एक्सप्रेशन में नोटेशन में उसको लिख सकते हैं sigma r equal to one to n. इसका मतलब 1 2 3 इस तरह से पुट करेंगे अप टिल एन। तो ये एक्सप्रेशन और ये एक्सप्रेशन सेम ही है, ठीक है। अब लेकिन यहाँ पे हम नोटिस करेंगे तो आर इक्वल टू 16 से स्टार्ट हो रहा है 30 तक, लेकिन ये है आर इक्वल टू 1 से लेकर के एन, तो ये 16 से स्टार्ट हो रहा है। तो मैं इस वाले पार्ट को अब इस तरह से लिख लूंगा। देखिए मैं लिखूंगा आर इक्वल टू 1 से 30 का सम और 1 से लेकर के 15 का सम। उससे क्या आएगा, हमारा जो रिमेनिंग सम वो कौन से बचेंगी टर्म्स, 16 से लेकर 30 का सम आ जाएगा। क्योंकि अगर हमको ये फॉर्मूला यूज करना है तो उसके लिए आर इक्वल टू 1 से स्टार्टिंग होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम ये फॉर्मूला लगा लेंगे आर इक्वल टू 1 से 30, तो यहाँ पे एन की वैल्यू हो जाएगी 30। इस पार्ट में क्या आएगा, so this part will simplifies to this 30, 30 plus 1, 60 plus 1 by 6। मैंने क्या किया बेसिकली यहाँ पे एन की वैल्यू पुट कर दी 30 और इस पार्ट के लिए क्या किया, एन की वैल्यू पुट कर दी मैंने 15। तो 15 प्लस 1 और 2 टाइम्स 15 क्या आएगा, 30 प्लस 1 बाई 6। ये वैल्यू अगर आप इवेल्युएट करेंगे तो ये वैल्यू आएगी 8215। अब सिमिलर तरीके से हम इस एक्सप्रेशन की वैल्यू इवेल्युएट करेंगे, तो इसके लिए हम यूज करेंगे sum of n natural numbers, that is 1 plus 2 से लेकर के एन तक का सम, उसकी वैल्यू होती है n n plus one by two. इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं आर इक्वल टू 1 से लेकर के एन सिग्मा आर, ठीक है। तो यहाँ पे भी देखिए आप नोटिस करिए 16 से लेकर 30 है, बट यहाँ पे स्टार्टिंग है 1 से, तो इसके भी मैं क्या करूँगा डिफरेंस की टर्म्स में इसको लिखूंगा। 1 से लेकर 30 का सम निकाल लूंगा और 1 से लेकर 15 का सम निकालूंगा और दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दूंगा तो आएगा 16 से लेकर के 30 का सम। तो यहाँ इस फॉर्मूले में वैल्यू पुट करेंगे 30, एन की वैल्यू 30 है, highest value starting from 1, तो यहाँ लिखेंगे 30 30 प्लस 1 बाई 2 और ये आएगा 15 15 प्लस 1 बाई 2। सिंपली इस फॉर्मूले में हमने एन की वैल्यू पहले 30 पुट करी और फिर हमने 15 पुट करी। तो इस एक्सप्रेशन को अगर आप सिंप्लीफाई करेंगे तो ये वैल्यू आएगी 345।
और अब बच गया ये लास्ट एक्सप्रेशन। इस एक्सप्रेशन को भी हम ब्रेक कर सकते हैं, इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं 1 से लेकर के 30 और 1 से लेकर के 15, लेकिन इसको ब्रेक करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमें पता है 16 से लेकर 30 टोटल कितनी टर्म्स होंगी, 15 टर्म्स होंगी। इसका मतलब 6 कितनी बार आएगा, 15 टाइम्स ही आएगा। तो हम इसको डायरेक्टली लिख सकते हैं माइनस सिक्स टाइम्स ऑफ 15। तो जब कांस्टेंट होता है तो उसमें फ़र्क नहीं पड़ता, उसको ब्रेक करने की ज़रूरत नहीं है। You just need to know कितनी टर्म्स हैं, उतनी टर्म्स उतनी टाइम्स कांस्टेंट आएगा। ठीक है, तो हम इसको अब सिंप्लीफाई कर लेंगे, ये वैल्यू आएगी 7780, so which is our option D. तो इस क्वेश्चन का आंसर है डी। तो अब आपने यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट सीख लिया सीरीज का कि अगर इस तरह से एक्सप्रेशन लिखा हुआ है तो हम उसको इस तरह से ब्रेक कर सकते हैं और उसको सॉल्व कर सकते हैं। और इसको सॉल्व करने के लिए जो हमने फॉर्मूले यूज किए वो ये थे sum of n natural numbers और sum of square of n natural numbers. एक और फॉर्मूला होता है जो भी इंपॉर्टेंट है, वो यहाँ पे यूज नहीं हो रहा है, लेकिन वो आप ध्यान रखिए, sum of cube of n natural numbers. उसका फॉर्मूला ये होता है, उसको हम लिखते हैं n n plus one by two का होल स्क्वायर, उसको लिखते हैं sigma r equal to one से लेकर एन आर क्यूब। ठीक है, तो ये जो मैं इसको कैसे ध्यान रखता हूँ, sum of n natural numbers का जो आंसर आता है उसका स्क्वायर है ये सिग्मा ऑफ एन क्यूब। ठीक है, और, और जो हमने यूज किया वो किया कांस्टेंट अगर आता है, के इज ए कांस्टेंट, और इसमें जितना भी डिफरेंस यहाँ पे आएगा वो डिफरेंस डिफाइन करेगा कितनी नंबर ऑफ टर्म्स हैं। तो सिंपली कांस्टेंट को हम उस नंबर ऑफ टर्म से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमको कांस्टेंट का सम मिल जाएगा। ठीक है, तो ये तीन इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं, ये एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, आप इन फॉर्मूलेज को नोट नोट डाउन कर लीजिए और इन फॉर्मूलों को यूज करके एक क्वेश्चन खुद से ट्राई करिए। ठीक है, अगर आप ट्राई करेंगे तो आपका जो कॉन्सेप्ट अभी आपने सीखा है वो आपका स्ट्रेंथन हो जाएगा। यही आपकी स्टडिंग स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, learn the concept and then use the concept to solve a question by yourself. अगर आप खुद से क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे तो आप ये कॉन्सेप्ट कभी भी नहीं भूलेंगे। Thank you so much for watching this video. Do like it and share it with your friends. ये वीडियो आप अपनी फेसबुक वाल पे भी शेयर कर सकते हैं ताकि आपके फ्रेंड्स भी ये कॉन्सेप्ट सीख सकें। You can also subscribe to our channel to get updates on the new videos and have a nice day.